नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है the Gyantop YouTube channel पर। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। हमने 2013 agta का पेपर का पूरा सोल्यूशन पहले ही करवा दिया है। अब हम इस समय जो हम लोगों का चल रहा है 2016 गन्ना पर्यवेक्षक का पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। 2016 गन्ना पर्यवेक्षक का ये 3/7/2016 का पेपर है। सामान्य ज्ञान हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। आज सामान्य विज्ञान की बारी है और सारे क्वेश्चन को हम लोग कवर करेंगे विधिवत रूप से। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोग लिंक को जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें और इसका लाभ प्राप्त कर सकें। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। इस पार्ट में सामान्य विज्ञान और अंकगणित है। केवल आज हम सामान्य विज्ञान देखेंगे, साइंस को ही देखेंगे। 76 नंबर का क्वेश्चन है, बुखार में शरीर के तापमान को नीचे लाने के लिए कौन सी औषधि प्रयुक्त की जाती है? कौन सी औषधि प्रयुक्त की जाती है? तो आप लोग बताइए क्या होगा। इसको हिंदी में ज्वरनाशक भी कहते हैं हम लोग और इंग्लिश में इसे कहते हैं एंटीपायरेटिक्स। एंटीपायरेटिक्स इसका काम होता है जब शरीर में बुखार बहुत ज़्यादा होता है तब इसका प्रयोग किया जाता है। 77 नंबर का क्वेश्चन है, ट्रेकोमा द्वारा कौन सा अंग प्रभावित होता है? बाबू पहले आप ये जान लीजिए, ट्रोकोमा आँख की कॉर्निया, जो कॉर्निया होती है उसको प्रभावित करता है, तो ये आँख की बीमारी इसलिए ये आँख को प्रभावित करती है। बाबू हम लोग 78 नंबर क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ेंगे और तेज़ी से बढ़ेंगे, क्योंकि आप लोग कल कमेंट कर रहे थे कि सर तेज़, थोड़ा तेज़ करवाइए। तो 78 नंबर का क्वेश्चन है आप लोगों के बीच, स्टील को जंगरोधी बनाने के लिए इनमें से कौन सी धातु मिलाई जाती है? यानी स्टील को जंगरोधी बनाने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो विकल्प नंबर ये सही हो जाएगा, क्रोमियम मिलाया जाता है जिससे जंग ना लगे। और ये कितना मिलाया जाता है? ये 15% लोहा में रहता है और बहुत ठोस होता है ये, और इसी के कारण स्टील में कभी जंग नहीं लगता है। इससे आपका बर्तन बनता है, ब्लेड बनता है, आदि चीज़ें बनाई जाती हैं। अब 79 नंबर का क्वेश्चन आपके एग्रीकल्चर से है, दूध की घा-, गहनता मापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयुक्त किया जाता है? यानी कौन सा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लेक्टोमीटर। लेक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है। बाबू किसका प्रयोग किया जाता है? लेक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोमीटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? द्रवों को अपेक्षित घनत्व मापने वाला यंत्र क्या है? हाइड्रोमीटर है।
बोरोमीटर क्या है? वायुमंडलीय दाब को मापने वाला ये भी एक यंत्र है जिसको बोरोमीटर कहते हैं। एक होता है हाइग्रोमीटर, तो हाइग्रोमीटर जो आपका होता है ये वायुमंडलीय आर्द्रता मापने वाला यंत्र है। आपको समझ में आ गया होगा, समझ में आया कि नहीं आया कमेंट करके बताइए। जी बिल्कुल। अगला क्वेश्चन हमारा है, पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो बाबू पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो पौधा के तने से हल्दी प्राप्त होती है। किससे हल्दी प्राप्त होती है? तने से हल्दी प्राप्त होती है। हल्दी का, हल्दी जो पौधा होता है उसका जो खाने वाला हिस्सा होता है उसको प्रकंद कहते हैं। उसको क्या कहते हैं बाबू? उसको प्रकंद कहते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम कोई बता सकता है क्या है? बिल्कुल, कुरकुम्भा लांगा इसका वैज्ञानिक नेम है। आप लोग इसका फैमिली बता दीजिए कि किस परिवार से आता है और इसका उत्पत्ति स्थान उष्णकटिबंधीय दक्षिणी एशिया है। और इसका उपयोग किसमें किया जाता है? औषधि के रूप में किया जाता है, मसाले के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। अब बयासी नंबर का, इक्यासी नंबर का क्वेश्चन है, वायुमंडल में यानी वायुमंडल में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन होता है या कितना ऑक्सीजन होता है। एक तरीके से ये भी बोल सकते हो कि वायु में लगभग कितना भाग ऑक्सीजन है। तो एक अनुपात पाँच, यानी एक अनुपात पाँच का मतलब यहाँ ये होगा कि नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट हो जाएगा, ऑक्सीजन बीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट होता है। तो इसी के अनुसार हम लोग जब नापेंगे तो ये आएगा ऑक्सीजन वायुमंडल में एक अनुपात पाँच के अनुपात में पाया जाता है। समझ में आ गया। बयासी नंबर का क्वेश्चन है, एंथ्रियोलॉजी का संबंध किससे है? तो ये बाबू पक्षियों से है। इसका संबंध किससे है? इसका संबंध पक्षियों से है। अब बताइए सिस्मोलॉजी का संबंध किससे है? सिस्मोलॉजी का संबंध किससे है? तो ये भूकंप से है, यानी भूकंप का अध्ययन किया जाता है इसके द्वारा। फाइकोलॉजी किसके अंदर, इसके अंतर्गत क्या आता है? तो फाइकोलॉजी जो होता है आपका, उसमें सेवाल, सेवाल होते हैं उन्हीं का अध्ययन किया जाता है बाबू। अब आपके बीच में है पचासी नंबर का क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पचासी नंबर का क्वेश्चन है, आवृत मापने, आवृत मापने की इकाई का नाम क्या है? तो इसका बाबू आवृत मापने का इकाई का नाम हर्ट्ज होता है। और इसके बारे में जान लीजिए आप लोग, जब माध्यम का कंपन करता है कोई कण एक सेकंड में जितना कंपन करता है उसको क्या कहते हैं? आवृत कहते हैं। यानी एन बराबर आई बटा टी, और इसका मात्रक ही हर्ट्ज होता है। बाबू छियासी नंबर का क्वेश्चन आपके बीच में है, सामान्य मनुष्य में रक्त के प्रति सौ, जो सामान्य मनुष्य का रक्त होता है, सौ क्यूबिक सेंटीमीटर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौदह से पंद्रह दशमलव पाँच ग्राम, चौदह से पंद्रह दशमलव पाँच ग्राम हो जाएगा। और हीमोग्लोबिन क्या है? हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है। कहाँ पाया जाता है? हमारे और आपके बीच में पाया जाता है, यानी मनुष्य के रक्त में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? मनुष्य के रक्त में पाया जाता है। समझ में आ रहा होगा। सतासी नंबर का क्वेश्चन है, सर्वग्राही कौन सा रक्त समूह है? तो बाबू सर्वग्राही रक्त समूह की बात करें तो ये भी जो है वो सर्वग्राही है, यानी ये अब इसको समझिए आप, ये सर्वग्राही रक्त समूह क्यों कहा जाता है? इसमें एंटीबॉडी अनुपस्थित होता है, यानी इसमें एंटीबॉडीज अनुपस्थित होता है, इसी के कारण इसको सर्वग्राही रक्त समूह कहा जाता है। अब अट्ठासी नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के बीच में है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताइए जल्दी जल्दी। मानव शरीर में सबसे बड़ी अस्थि कौन सी है? मानव शरीर में सबसे बड़ी अस्थि कौन सी है बताइए आप लोग। बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग, विकल्प नंबर डी सही होगा, विकल्प नंबर डी सही होगा। इसका नाम फीमर है। फीमर होता है जो जांघ के एक हड्डी का नाम फीमर होता है, वही सबसे बड़ी हड्डी होती है। समझ में आया? बिल्कुल बाबू। भोजन को चबाने वाले दांत कौन से प्रकार के होते हैं? यानी जो भोजन हम लोग करते हैं तो कौन सा दांत से हम लोग भोजन चबाते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, तो हमारा पहला हो जाएगा चावण, यानी चावण दांत जो होता है उससे हम भोजन चबाते हैं। और मनुष्य में दांत कितनी बार निकलते हैं? दो बार निकलते हैं। एक बाल्यकाल अवस्था में निकलते हैं, जो दूध के दांत होते हैं इनकी संख्या बीस होती है। और टोटल मनुष्य के जबड़ों में कुल कितने दांत होते हैं? तो बत्तीस दांत होते हैं। और एक जबड़े में कितना? सोलह दांत होते हैं। समझ में आया? बिल्कुल। अब हमारा क्वेश्चन है नब्बे नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसमें ध्वनि की गति सबसे तेज होती? भाई ध्वनि की गति सबसे तेज किसमें होती है बताइए। तो निर्वात में कितनी होती है? यहाँ बिल्कुल शून्य होता है बाबू। हवा में कितना होता है आप बताइए, हवा में कितना होता है?
तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड। जल में कितना होता है? चौदह सौ तिरानवे, चौदह सौ तिरानवे मीटर प्रति सेकंड। और सबसे ज़्यादा होता है लोहे में, यानी पाँच हज़ार एक सौ तीस मीटर प्रति सेकंड किसमें होता है? लोहे में होता है। तो विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा। इक्यानबे नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के बीच में है, मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है? मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है, यानी मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये प्लीहा अंग होता है जो प्रभावित होता है। और मलेरिया से, मलेरिया से ही प्लीहा के आकार में वृद्धि होती है और उसी के कारण बहुत ज़्यादा दर्द होता है। क्या होता है? बहुत ज़्यादा दर्द होता है बाबू। ये सारे क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में बहुत मायने रखेंगे। अब आ जाता है बानबे नंबर का क्वेश्चन, लिखा हुआ है निम्नलिखित में कौन सी धातु मानव ने सर्वप्रथम प्रयुक्त किया? मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया बाबू? तो तांबे का प्रयोग, बताइए, तांबे का प्रयोग मानव ने सर्वप्रथम किया था। किसका प्रयोग किया था? मानव ने सर्वप्रथम तांबे का प्रयोग किया था, बिल्कुल सही। अब हमारा अगला क्वेश्चन आता है चौरानबे नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के बीच में है, बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है बाबू। चौरानबे नहीं तिरानबे नंबर क्वेश्चन छूटा जा रहा था, इसको पहले करवा दें। भूक्षरण किसके द्वारा रोका जा सकता है? यानी भूक्षरण मृदा कटाव किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो भाई पेड़ पौधे लगाने से, वन रोपण से ही रोका जा सकता है। तो ये आपका विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यानी वन रोपण से ही भूक्षरण को रोका जा सकता है। बहुत सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन आए थे 2016 में। 94 है, सूर छतरी के लिए उत्तम रंग होते हैं, यानी सूर छतरी के लिए उत्तम, उत्तम रंग कौन से होते हैं बताइए बाबू आप लोग। शीर्ष पर सफ़ेद और भीतर की ओर काला, बिल्कुल सही, शीर्ष पर सफ़ेद और भीतर की ओर काला सूर छतरी के लिए सबसे उपयुक्त रंग होते हैं, बिल्कुल सही है। विकल्प नंबर ये जिन्होंने लगाया उनका सबका सही है। अब बताइए आप लोग, एक ही समय दोनों तरफ कौन सा प्राणी देख सकता है? यानी एक ही टाइम में दो तरफ देख सकता है। गिरगिट की तरह रंग बदलते हो, कहावत भी है, यानी गिरगिट होगा, गिरगिट एक ही समय दो तरफ देख सकता है भाई। छियानबे नंबर का क्वेश्चन है, एक मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होते हैं? एक मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होते हैं? तो एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस। और एक बाइट बराबर क्या होता है? आप लोग कमेंट करके जल्दी जल्दी बताइए। बिल्कुल रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, और थक हार करना बैठ मेरे दोस्त, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। क्योंकि आप लोग धैर्य बनाए रखिए, सब कुछ संभव है। एग्रीकल्चर वालों के छात्रों में वो दम है जो किसी अन्य छात्रों के में नहीं है। तो हमारा अगला क्वेश्चन सत्तानबे नंबर का क्वेश्चन है, उसको हम लोग देखते हैं विधिवत तरीके से। जी बिल्कुल, लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस भाग में बनती हैं? लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस भाग में बनती? आरबीसी शरीर के किस भाग में बनती बाबू? तो आरबीसी आपका अस्थि मज्जा, अस्थि मज्जा के भाग में बनता है। ये 97 नंबर तक क्वेश्चन हो गया। हम अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। कुछ क्वेश्चन मैथ के थे, उनको हमने छोड़ दिया है, आने वाले वीडियो में मैथ भी करवा देंगे विधिवत तरीके से, आपको पसंद आएगा। एक सौ सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, कृत्रिम सिल्क के रूप में कौन सी सिंथेटिक फाइबर जाना जाता है? यानी रेयान को जाना जाता है सिंथेटिक फाइबर। और यानी कपड़ा उद्योग में रेयान को कृत्रिम रेशम भी कहा जाता है, यानी आर्ट सिल्क के नाम से भी जाना जाता है, सभी लोग जानते होंगे। लिंक को जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए। एक सौ अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है, कांच का कौन सा प्रकार मनुष्य, सॉरी यार, कांच का कौन सा प्रकार उष्मा प्रतिरोधी होता है? कांच का कौन सा प्रकार उष्मा प्रतिरोधी होता है? तो इसमें हो, एक कांच होता है पायरेक्स कांच, पायरेक्स कांच उष्मा प्रतिरोधी होता है। अब इसके बारे में समझ लीजिए, बोरोसिलिकेट कांच इसको कहते हैं, बोरोसिलिकेट कांच भी इसको कहते हैं बाबू। और इसको पायरेक्स कांच की रासायनिक स्थिति या तापीय स्थिति में प्रधान प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है। अब हमारा क्वेश्चन आता है एक सौ उनतालीस नंबर का, शुद्ध पानी का पीएच निकटतम होता है, यानी शुद्ध पानी का पीएच निकटतम क्या होता है? तो ये बाबू सात हो जाएगा, जिन्होंने सात लगाया है उनका सबका सही है। पीएच मान कहाँ से कहाँ तक होता है? तो जीरो से लेकर चौदह तक पीएच मान होता है, यानी सात से नीचे जितने भी होते हैं वो अम्लीय होते हैं, सात से अधिक जितने होते हैं वो क्षारीय होते हैं। और शुद्ध जल, शुद्ध जल विद्युत का कुचालक होता है। इतना समझ में आपको आया होगा। अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर 140 आप लोगों के बीच में, आधुनिक परमाणु सिद्धांत तैयार किया गया है। आधुनिक परमाणु सिद्धांत तैयार किया गया है तो बताइए आप, जॉन डाल्टन के द्वारा तैयार किया गया है। ये अंग्रेज रसायन वैज्ञानिक थे और सत्रह सौ छियासठ से लेकर 1844 तक इनका प्रभाव काल रहा और उन्होंने सर्वप्रथम आधुनिक परमाणु सिद्धांत को भी प्रस्तावित किया था, इन्हीं के द्वारा हुआ था।
अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस, वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा क्या है, इसको क्या कहते हैं? तो sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, sorry यार, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट, इसको क्या कहते हैं? Sodium carbonate. और जिसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? N A two C O three, N A two C O three. और ये जल में, पानी में बहुत ज़्यादा विलय होता है, यानी मिल जाता है। अब आता है आपका इक्यासी नंबर का क्वेश्चन होता है, अरे सॉरी यार, कितना इक्यासी नहीं है, एक सौ बयालीस नंबर का क्वेश्चन है। सीसा पेंसिल में प्रयुक्त होता, तो सीसा पेंसिल में क्या प्रयोग होता बाबू? कार्बन प्रयोग होता। बाबू क्या प्रयोग होता? कार्बन प्रयोग होता है, बिल्कुल। एक सौ तिरालीस नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के बीच में है, कैल्शियम सल्फेट इस रूप में जाना जाता है। कैल्शियम सल्फेट इस रूप में जाना जाता है, तो किसमें जाना जाता है बाबू? ये जिप्सम के रूप में जाना जाता है। कैल्शियम सल्फेट का सूत्र क्या होता है? C A S O four two S two O. इसी को ही सेल, इसी को ही जिप्सम भी कहा जाता है, बिल्कुल। और एक बात और, यदि प्लास्टर ऑफ पेरिस को जल से क्रिया कराने पर पुनः निर्जल सी ओ फोर प्राप्त होता है तो उसको भी जिप्सम कहा जाता है, बिल्कुल। अब आ जाता है 144 नंबर का क्वेश्चन आपके बीच में, नींबू में एसिटिक पाया जाता है, नींबू में एसिटिक पाया जाता है तो बिल्कुल, तो कौन सा पाया जाता है? Citric acid. अब आ जाता है आपका दूध में क्या पाया जाता है बाबू? दूध में क्या पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल या एसिड। सेब में क्या पाया जाता है? Malic acid. इमली में क्या पाया जाता है? Tartaric acid. तो ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आखिरी के छः क्वेश्चन बचे हैं, इसको आप ज़रूर देख के जाइए, दोस्तों में भी शेयर करिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयुक्त क्या होता है बाबू? जो कृत्रिम वर्षा कराई जाती, कई देश करवाते हैं, तो उसमें सिल्वर आयोडाइड, सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग होता है। इसके द्वारा ही कृत्रिम वर्षा होती है और इसको लूनर कास्टिक भी कहते हैं। सिल्वर नाइट्रेट को क्या कहते हैं? लूनर कास्टिक कहते हैं। और इसका प्रयोग जब आप मतदान करने जाते हैं और आपकी उंगली पे एक स्याही लगाई जाती है, एक स्याही होती है, इसका प्रयोग किया जाता है। समझ में आ गया होगा। 146 नंबर का क्वेश्चन है, एस्पेरिन क्या है? एस्पेरिन क्या है? तो एस्पेरिन एक सोडियम सेलिसिलेट है, यानी विकल्प नंबर डी सही हो जाए। सोडियम क्या है बाबू? विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, सॉरी सी नहीं होगा, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। एसिटिल सैलिसिलिक एसिड है। और ये क्या है? ये कि दवा है, इसको सूजन में भी प्रयोग किया जाता है, बुखार की कंडीशन में भी प्रयोग किया जाता है। समझ में आया कि नहीं आया? आप लोग लिंक को शेयर कर दीजिए दोस्तों में इसको। और एक सौ सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, किस अंग के भीतर पित्ताशय स्थित होता है? तो बाबू पित्ताशय किसके अंदर होता है? लीवर के अंदर होता है, लीवर के अंदर होता है। यकृत का मतलब ही लीवर होता है। यकृत मानव शरीर में सब क्या होती है? लीवर मानव के शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और इसका वजन एक डेढ़ किलो से दो किलो होता है, यानी एक दशमलव पाँच के जी से दो दशमलव जीरो दो के जी होता है। समझ में आया? और एक सौ अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के बीच में है, मानवीय शरीर में रक्त संचार कैसे होता है की खोज करने वाला प्रथम कौन था? यानी विलियम हार्वे ने इसकी खोज की थी। किसने की थी खोज बाबू? विलियम हार्वे ने की थी। बिल्कुल। मनुष्य जो मानव होता, जो हम लोग लोग हैं, उसमें रुधिर परिसंचरण तंत्र होता और इसकी खोज किसने की थी सर्वप्रथम? तो विलियम हार्वे ने ही इसकी खोज की थी। अब आ जाता है एक सौ उनचास नंबर का क्वेश्चन, निकट दृष्टि वालों, जो निकट दृष्टि दोष होता है उसमें कौन सा लेंस प्रयोग होता है? निकट दृष्टि दोष वाले लोगों के लिए कौन सा प्रयुक्त लेंस होता है? तो इसमें अवतल लेंस प्रयोग होता है। कौन सा लेंस प्रयोग होता है? अवतल लेंस प्रयोग होता है। व्यक्ति जो, जो इस रोग से ग्रसित होता व्यक्ति होता है वो नज़दीक की वस्तु देख लेता है, परंतु दूर की वस्तु उसको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है। दूर की वस्तु बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है। अगर लास्ट तक आप रुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और एक अंतिम क्वेश्चन आप लोगों के बीच में है, परितंत्र के दो मूलक घटक, परितंत्र के दो मूल घटक कौन है बाबू बताइए आप लोग। बिल्कुल जल्दी जल्दी बताइए, बस आखिरी क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर भी होगा जीवीए आजीवीए। बिल्कुल यही अपने शब्दों को हम विराम देंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।